हेलो बच्चों, आज हम देखेंगे perimeter टॉपिक जो कि सिक्स स्टैंडर्ड NCERT का टॉपिक है। इसमें अभी क्वेश्चन नंबर वन देखेंगे, फाइंड the missing terms. देखो इसमें दिया है perimeter of a rectangle fourteen centimetre, breadth दिया है टू सेंटीमीटर और हमें length निकालना है। अभी इसको कैसे सॉल्व करें, तो फिर देखो क्या करेंगे हम। हमारे पास एक फॉर्मूला है, कौन सा, perimeter of a rectangle is equal to two into length plus breadth. अभी क्या करना है, perimeter of a rectangle की जगह पर फोर्टीन सेंटीमीटर डालना है, length की जगह पर जैसा है वैसा length लिखना है और breadth की जगह पर हमें टू सेंटीमीटर लिखना है। उसके बाद टू से length को मल्टीप्लाई करेंगे और टू से टू को मल्टीप्लाई करेंगे। उसके बाद हो जाएगा fourteen is equal to two into length plus four. अभी जो राइट में प्लस फोर है उसको हम is equal to के लेफ्ट वाले साइड पे लेके जाएंगे और वो हो जाएगा माइनस फोर। अभी होगा fourteen minus four is equal to ten और राइट साइड में टू इंटू length जैसा है वैसा लिख देंगे। अभी जो राइट में टू मल्टीप्लाइड है उसको हम लेफ्ट में लाके डिवाइड कर देंगे। अभी टेन डिवाइडेड बाय टू यानी आंसर आ जाएगा फाइव और वही हमारी length होगी। अभी उसी में से बी क्वेश्चन है, perimeter of a square is equal to twenty centimetre और side of a length is equal to question mark. यानी हमें perimeter दिया है square का और उसमें हमें क्या निकालना है, साइड ऑफ अ length निकालना है। हमारे पास एक फॉर्मूला है, perimeter of a square is equal to four into side. इसमें perimeter ऑफ अ square की जगह पर हम डालेंगे ट्वेंटी सेंटीमीटर और राइट साइड में फोर इंटू साइड जैसा है वैसा लिख देंगे। अभी राइट में जो फोर मल्टीप्लाइड है उसको हम लेफ्ट में लाके डिवाइड कर देंगे, यानी कुछ ऐसा आंसर हो जाएगा twenty divide by four is equal to side, यानी ट्वेंटी डिवाइडेड बाय फोर होता है फाइव आंसर, यानी साइड हो जाएगा हमारा फाइव सेंटीमीटर। अभी क्वेश्चन नंबर वन में से सी क्वेश्चन है, perimeter of a rectangle is equal to twelve metre, length है थ्री मीटर और हमें निकालना है breadth. कैसे निकाल सकते हैं, देखो सेम फॉर्मूला यूज होगा जो हमने क्वेश्चन नंबर वन ए में यूज़ किया था, जो था perimeter of a rectangle is equal to two into length plus breadth. इसमें perimeter की जगह पर लिख देंगे ट्वेल्व और length की जगह पर लिख देंगे थ्री और बाकी जैसा है वैसा लिख देंगे। राइट में जो टू मल्टीप्लाइड है ब्रैकेट को उसको हम लेफ्ट में लाके डिवाइड कर देंगे। ट्वेल्व डिवाइडेड बाय टू यानी हो जाएगा छः और राइट में रहेगा three plus b. Next step में राइट में जो थ्री है उसको हम लेफ्ट में लाएंगे, वो हो जाएगा माइनस थ्री और हमारा breadth आ जाएगा b is equal to three.
Therefore breadth of a rectangle is three metre. उसके बाद क्वेश्चन नंबर टू है, a rectangle having side length five centimetre and three centimetre is made using a piece of wire. मतलब एक वायर से एक rectangle बना है, उसका length जो है वो फाइव सेंटीमीटर है और breadth जो है वो थ्री सेंटीमीटर है। उसके बाद दिया है if the wire is straighten, अगर उस वायर को हमने स्ट्रेट कर दिया and then bend to form a square, और उसी वायर से हमने square बना दिया, what will be the length of a side of a square. तो फिर उस square का साइड का length क्या हो जाएगा, ऐसा हमें क्वेश्चन पूछा है। बहुत ही सिंपल सवाल है और उसका आंसर भी बहुत ही सिंपल है। क्या है देखो, एक ही वायर से rectangle बना है और उसी वायर से square भी बना है, तो फिर दोनों का perimeter हो गया इक्वल। यहाँ पर अभी हमने दोनों के फॉर्मूले लिखे और उसमें अभी उसके वैल्यू भी डाल दिए। लेफ्ट साइड का कैलकुलेशन करने के बाद हमारा आंसर आ जाएगा सिक्सटीन। राइट में जो फोर है उसको हम लेफ्ट में लाएंगे और डिवाइड कर देंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा सिक्सटीन डिवाइड बाय फोर, यानी आंसर आ जाएगा फोर, और हमारी साइड होगी वो होगी four centimetre. Therefore length of a side of a square is four centimetre. अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो सब्सक्राइब करो, लाइक करो, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो, नोटिफिकेशन बटन ऑन कर दो।